नमस्कार दोस्तों, चलिए आज सीखते हैं म्यूचुअल फंड क्या है और पहली बार म्यूचुअल फंड में निवेश कैसे करें। मैं सबसे पहले आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूँ। सपोज करिए आपको एक शेयर खरीदना है जो कि एमआरएफ का है। अब एमआरएफ का एक शेयर लगभग एक लाख से ज़्यादा रेट का है, तो अगर आपके पास उस शेयर को खरीदना है एक लाख रुपए होना ज़रूरी है। लेकिन आपके पास एक लाख रुपए नहीं है, आपके पास सिर्फ दस हज़ार रुपए है, लेकिन आप चाहते हैं कि आप एमआरएफ का शेयर खरीदें। अब आपके पास क्या ऑप्शन होता है? आपके पास कुछ इस तरीके का ऑप्शन होता है कि आपके जैसे अगर 10 से 12 लोग मिल जाएं तो आप लोग मिलके एमआरएफ का एक शेयर खरीद सकते हैं और एक शेयर खरीदने के बाद उससे जो प्रॉफिट या लॉस होता है वो आप सभी लोगों में बढ़ जाएगा। बेसिकली इसी कॉन्सेप्ट पर म्यूचुअल फंड काम करता है। म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि कई लोग मिलके अपना पैसा डिपॉजिट करते हैं, पैसा पूल किया जाता है और वह पैसा एक एएमसी के माध्यम से अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट में निवेश किया जाता है। निवेश करते समय यह ध्यान रखा जाता है कि आपका रिस्क कैसा है, आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से ही निवेश किया जाता है और वो डिपेंड करता है आपके रिटर्न पर भी। अगर आप ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट करेंगे, ज़्यादा परसेंट इक्विटी में स्मॉल कैप फंड में ले जाएंगे तो रिटर्न आपका बढ़ जाएगा। वहीं अगर आप सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप लार्ज कैप फंड को चुनेंगे और वहां पर आपका रिस्क कम हो जाएगा। तो इस तरीके से म्यूचुअल फंड काम करता है, जहां पर कई लोग मिलकर पैसे का निवेश करते हैं और जिस अनुपात में जो निवेश करता है रिटर्न भी उसी अनुपात में उन लोगों में बांट दिया जाता है। बेसिकली म्यूचुअल फंड में एक फंड मैनेजर होता है जो इन सारे फंड को मैनेज करता है। तो आप समझ गए कि म्यूचुअल फंड क्या होता है और अब जानते हैं कि म्यूचुअल फंड में निवेश कैसे किया जाता है। तो म्यूचुअल फंड में निवेश करने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहां पर धन एप्लीकेशन का लिंक है। वहां से आप धन एप्लीकेशन पे विजिट करेंगे और धन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद एक रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। जब आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा तो फाइनली आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, ट्रेड भी कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में भी निवेश कर सकते हैं, ईटीएफ में भी निवेश कर सकते हैं। मल्टीपल इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिल जाती है।
तो म्यूचुअल फंड में निवेश करने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना पड़ेगा, वहां पर धन एप्लीकेशन का लिंक है, उससे आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं, एक बेसिक रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। धन एप्लीकेशन ईयरली कोई भी आपसे चार्ज नहीं करता है, आप चाहे इन्वेस्ट करिए, ट्रेड करिए या म्यूचुअल फंड में निवेश करिए, कोई चार्ज आपको नहीं देना पड़ता है, ईयरली मेंटेनेंस चार्ज। तो आप एक बार इंस्टॉल कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट में आपका इंस्टॉल हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और फाइनली आप इन्वेस्ट कर पाओगे। रजिस्ट्रेशन के बाद कुछ टाइम लिया जाता है वेरिफिकेशन के लिए, तो वेरिफिकेशन के बाद फाइनली आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये होम पेज है, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा। हमारा काम है म्यूचुअल फंड में जाना, तो हम यहाँ पे स्टॉक ऑप्शन और थर्ड, यहाँ पे थर्ड नंबर पे म्यूचुअल फंड है, उस पे जाते हैं। जैसे आप म्यूचुअल फंड पे आएंगे, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस म्यूचुअल फंड का देखने को मिलेगा, जिसमें काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी।
अब यहाँ पे आपको निवेश करना है तो आपको आना है invest in direct mutual fund. यहाँ पे आपको high returns, index fund, top rated scheme, liquid fund, invest with five hundred rupees, large cap, ऐसे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। लेकिन हम यहाँ क्लिक करेंगे हाई रिटर्न्स, क्योंकि हम चाहते हैं हम जिसमें निवेश करें वो हमें अच्छा खासा रिटर्न दे। अब यहाँ पे आपको देखेंगे कि हाई रिटर्न में आपको जितने फंड हैं वो सारे खुल गए हैं, लेकिन सारे के सारे लार्ज कैप फंड है, जहाँ पे आपका रिस्क कम होगा लेकिन रिटर्न जो है वो एक लिमिटेशन होगा। लेकिन अगर आप यही अपना मैक्सिमाइज़ करना चाहते हैं रिटर्न तो आपको स्मॉल कैप पे जाना होगा। स्मॉल कैप में आप देखेंगे काफ़ी रिटर्न आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप कितना रिस्क ले सकते हैं उस पर डिपेंड करेगा कि आप किसको सिलेक्ट करते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि हमें कम रिस्क लेना है और रिटर्न भी ठीक ठाक मिल जाए तो हम लार्ज कैप को ही सिलेक्ट करेंगे। और लार्ज कैप में आप देख सकते हैं बहुत सारे एम के अलग अलग स्कीम्स आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें जिसमें भी आपको निवेश करना है उसमें आपको सिलेक्ट करना है। अब मान लीजिए आप सौ रुपये से ही निवेश करना चाहते हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से ऐसे फंड हैं जो कि आपको सौ रुपये में उपलब्ध हैं। तो ये सारे के सारे फंड आपको सौ रुपये में उपलब्ध हैं और ठीक-ठाक रिटर्न भी दे रहे हैं। अब मान लीजिए आपको यहाँ पे निवेश करना है किसी एक में, सपोज़ करिए आई सी आई सी आई में आप करना चाहते हैं तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। सारी इन्फॉर्मेशन देखने के बाद आपको इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करना है। इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद वन टाइम अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो आप वन टाइम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, अमाउंट डालेंगे और इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक कर देंगे। लेकिन अगर आपको एसआईपी करना है, एसआईपी पे क्लिक करेंगे। यहाँ से एसआईपी अमाउंट आपको सिलेक्ट करना है। मान लीजिए सौ रुपये पे करना चाहते हैं तो वो कर लेंगे। एसआईपी डेट आपको सिलेक्ट करना है, किस डेट में आपका अमाउंट कट जाए आपके अकाउंट से। यहाँ मंथली यहाँ वीकली। वीकली है तो आप वीक में किस दिन करना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट करना होगा। महीने में चार बार आपको पेमेंट करना पड़ेगा, मंथली में महीने में एक बार करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे इन्वेस्ट एज एसआईपी पे क्लिक करना है। जैसे आप करेंगे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको फिल कर देना या ऑटो फिल हो जाएगा। इसके बाद आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे देखेंगे मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन है, ठीक है। ये सारे इनमें से किसी भी पेमेंट ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। यूपीआई है, गूगल पे है, पेटीएम है, फ़ोन पे है, ऐसे तक करके। मान लीजिए आप गूगल पे से करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, फ़ोन पे से करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसके बाद आपको गूगल पे, सपोज़ करो हम गूगल पे से करना चाहते हैं, गूगल पे हमने सेलेक्ट किया और मेक इन्वेस्टमेंट पे क्लिक कर दिया। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका गूगल पे ओपन होगा। अब यहाँ पे देखिए एक एरर आ रहा है कि क्लोज स्क्रीन शेयरिंग ऐप, यानी हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इसलिए ये नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से ये नहीं हो पाएगा जब तक स्क्रीन शेयर होता रहेगा। तो आपको क्या करना है कि आपको नॉर्मली जो है आप जब पेमेंट करेंगे तो वो पेमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो पेमेंट हो जाएगा, इस तरीके से आप इसको प्रोसेस कर पाएँ। जब जैसे ही आपका ये पेमेंट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो यहाँ पे देखेंगे टू ऑर्डर इन प्रोसेस, इस पे आपको क्लिक करेंगे तो आपका ऑर्डर यहाँ पर शो होगा कि किस में किस में आप निवेश कर किए हुए हैं। अगर कंप्लीट हो जाएगा आपका ऑर्डर तो आप नीचे आएंगे और नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं योर एसआईपी में आपको एक एसआईपी देखने को मिल जाएगी। व्यू एसआईपी पे क्लिक करेंगे तो आपको इसका पूरा डिटेल मिल जाएगा।